नमस्कार। Herbert Read का निबंध Work and Play मैंने पिछले साल पढ़ाया था और क्वेश्चन आंसर मैं नहीं करा पाई थी। एक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन ज़रूर कराया था, किसी बच्चे ने मुझसे समरी मांगी थी तो वो तो कराया था, लेकिन लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस नहीं करा पाई थी। तो अब इस बार क्योंकि यूनिवर्सिटी से जो नोटिफिकेशन आया है उसमें आपके लिए ten long answer type questions होंगे, जिसमें से आपको फोर अटैम्प्ट करने होंगे। तो चलिए कुछ लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस देख लेते हैं। सभी एसेज का मैं करा देती हूँ। तो पहला जो क्वेश्चन है What are the views of the writer on work and play यानी लेखक के क्या विचार हैं वर्क और प्ले पर। तो मेनली क्वेश्चन किसी भी तरीके से आता है, आपको बताना तो वही है ना जो चैप्टर में बताया गया है। तो देखिए This essay is an extract. अच्छा, ये एक फैक्ट है जो अभी मैंने आपको नहीं बताया था कि ये जो एसे है, ये जो निबंध है, एक एक्सट्रैक्ट है, मीन्स एक अंश है of Atrophied Muscles and Empty. ये एक कलेक्शन है, एम्प्टी के बाद आर्ट और है, Atrophied Muscles and Empty Art. तो ये उसका एक कलेक्शन है Herbert Read का, उसमें से ये एसे लिया गया है। तो आर्ट, अच्छा वो क्योंकि पिछले पेज पर जो लिखा हुआ था एट्रोफीड मसल्स एंड एम्प्टी, उतना ही लिखा हुआ था, आर्ट इस पेज पर आ गया है। Written by Herbert Read in 1964। तो ये जो कलेक्शन लिखा गया था 1964 में, ये एसे लिखा गया था। In this piece of essay, यानी इस निबंध में, ही थ्रोज लाइट, वो प्रकाश डालता है ऑन the work, काम पर, as well as importance of play. As well as का मतलब होता है साथ ही। Work importance of play यानी खेल की जो महत्व है, खेल के महत्व पर भी प्रकाश डालता है। फिर आपको हेडिंग डालनी है ओरिजिनल मीनिंग ऑफ लेजर, जैसा कि चैप्टर में बताया ही गया है। तो जो मूलभूत अर्थ था लेजर का, यानी आराम का, फुर्सत का। People think that leisure is time. People think, लोग सोचते हैं कि जो फुर्सत है वो समय है, which is to be filled, जिसको भरा जाना है बाय आर्ट, कला के द्वारा। But art is also an activity, लेकिन कला भी तो एक क्रिया काम है, क्रियाकलाप है, एक्टिविटी मीन्स क्रिया। तो कला भी तो एक काम है that is concern with, जो कि संबंधित होता है the making of necessary things, आवश्यक आवश्यक चीज़ों को बनाने से। बिफोर the industrial revolution, यानी औद्योगिक क्रांति से पहले, लेजरमेंट, फुर्सत का मतलब था टाइम, समय और अपॉर्चुनिटी या अवसर। But it lacks the true meaning, लेकिन इसमें सच्चे अर्थ की कमी है इन द प्रेजेंट कंटेक्स्ट, जो वर्तमान संदर्भ है, वर्तमान संदर्भ में।
One of Shakespeare's character Shakespeare का जो एक पात्र है, से कहता है if your leisure served यदि आपके पास फुर्सत हो I would speak with you तो मैं आपसे बात करना चाहूँगा। It means इसका मतलब है that nobody wants to disturb कि कोई भी डिस्टर्ब करना नहीं चाहता, परेशान नहीं करना चाहता the person उस व्यक्ति को who is जो कि है in a mood of relaxation आराम की मुद्रा में, आराम के भावावस्था में। फ्रेजेस जो वाक्यांश हैं, शब्दांश हैं लाइक एट your laser यानी आपकी फुर्सत के वक्त प्रिजर्व इट्स ओरिजिनल मीनिंग तो ऐसे जो वाक्यांश हैं, ऐसे जो फ्रेजेस हैं, उन्होंने प्रिजर्व माने सुरक्षित रखा हुआ है इट्स ओरिजिनल मीनिंग जो इसका uh, मौलिक अर्थ था। फिर है लेजर इन मॉडर्न कंटेक्स्ट फुर्सत आधुनिक संदर्भ में। नावाडेज आजकल the meaning of laser फुर्सत का मतलब हैज़ चेंज्ड बदल गया है। Leisure is a pervasive emptiness leisure यानी फुर्सत इज़ है अ परवेसिव परवेसिव वो चीज़ होती है जो हर जगह छाई हुई होती है। तो हर जगह छाया हुआ एम्प्टीनेस खालीपन है फॉर which जिसके लिए we must invent हमें आविष्कार करना होगा ऑक्यूपेशंस व्यवसायों का। Leisure is a vacuum leisure एक रिक्त स्थान है अ डेस्परेट स्टेट एक निराशा से भरी हुई स्थिति ऑफ़ वैकेंसी खालीपन की ऑफ़ माइंड एंड बॉडी दिमाग का और शरीर का। सोशियोलॉजिस्ट समाजशास्त्री एंड साइकोलॉजिस्ट और मनोवैज्ञानिक कंसिडर it इसको मानते हैं एज अ प्रॉब्लम एक समस्या। नेक्स्ट हेडिंग है importance of work and play यानी काम और फुर्सत, काम और खेल का महत्व। Our life is divided हमारा जीवन बटा हुआ है इनटू टू फेजेस दो पहलुओं में विच जिनको कि we call हम पुकारते हैं वर्क एंड प्ले काम और खेल। We work many hours हम कई घंटे काम करते हैं एंड स्पेंड और खर्च करते हैं, बिताते हैं नेसेसरी आवश्यक रूप से मिनिमम टाइम कम से कम समय इन एक्टिविटीज़ क्रियाकलापों में सच एज जैसे कि ईटिंग खाना एंड शॉपिंग और ख़रीदारी करना। The rest बाकी का we spend हम बिताते हैं इन वेरियस एक्टिविटीज़ विविध क्रियाकलापों में which is a sugar coated word जो कि एक शुगर कोटेड यानी जिसके ऊपर मीठी परत चढ़ी होती है, जैसे दवाइयों के ऊपर जो गोलियाँ आती हैं, कड़वी दवाइयाँ आती हैं, उनके ऊपर एक शुगर कोट चढ़ा हुआ होता है। तो ये एक शुगर कोटेड वर्ड है, यानी मीठी परत वाला शब्द है, जिसको कहते हैं रिक्रिएशन यानी मनोरंजन।
This word disguises, ये जो शब्द है रिक्रिएशन मनोरंजन, डिस्गाइजेस मीन्स भेस बदले हुए है, the fact इस तथ्य का, यानी छिपाए हुए है अपने आप में इस तथ्य को, दैट के we do not play हम खेलते नहीं हैं, इन आवर्स ऑफ लेजर फुर्सत के क्षणों में, बट बल्कि we spend this time हम इस समय को खर्च करते हैं इन पैसिव एंटरटेनमेंट निष्क्रिय मनोरंजन में, लाइक जैसे कि watching football match football match देखना, not acting अभिनय न करना, बट बल्कि थिएटर गोइंग थिएटर जाना। तो हम फुटबॉल मैच खेलते नहीं हैं बल्कि देखते हैं, और थिएटर मतलब में अभिनय खुद नहीं करते बल्कि अभिनय देखते हैं लोगों का। Not walking हम टहलते नहीं हैं, but riding on a motor car बल्कि मोटर कार में सवार होकर जाते हैं। टुडे आज we need to differentiate हमें भेद करना होगा बिटवीन Work and Play काम और खेल में। रेदर और इसके बजाय हमें और जो भेद करना होगा वो करना होगा active play and passive entertainment. Active यानी जो क्रियाशील प्ले खेल है, क्रियाशील खेल है जिसमें कि हम फिजिकली अपना शरीर को यूज़ करते हैं, और पैसिव एंटरटेनमेंट यानी निष्क्रिय मनोरंजन, जैसे कि घर में बैठकर टीवी देखना, रेडियो सुनना या म्यूज़िक सुनना, ये सब पैसिव एंटरटेनमेंट है। और एक्टिव प्ले वो है जिसमें कि हम खुद पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे डांस खुद करना, देखना नहीं बल्कि खुद करना, फुटबॉल मैच देखना नहीं बल्कि खुद खेलना। मोस्ट ऑफ the people ज़्यादातर लोग स्पेंड बिताते हैं their time अपना समय इन वॉचिंग टीवी, टीवी देखने में फॉर एंटरटेनमेंट मनोरंजन के लिए, बट लेकिन it will create ये पैदा कर देगा अ बिग हेल्थ प्रॉब्लम एक बड़ी स्वास्थ्य समस्या। तो आजकल आप देखते ही हैं कि बहुत सारी लोगों को स्वास्थ्य समस्याएँ हैं जिनके पीछे एक कारण है बैठकर टीवी देखना। A big health problem in the long run, long run मतलब आगे चलकर। This prolong diet, ये जो प्रोलॉन्ग माने लंबी, डाइट माने खुराक, ये जो लंबी खुराक है ऑफ सेंटिमेंटल यानी भावनात्मक एंड सेंसेशनल यानी सनसनीखेज सीन्स दृश्यों की लीव छोड़ती है अ बैड इफेक्ट एक बुरा प्रभाव। वैसे यहाँ लीव्स आना चाहिए क्योंकि जो यहाँ पर सब्जेक्ट है इस वर्ब का वो प्रोलॉन्ग डाइट है, ना कि सेंटिमेंटल और सेंसेशनल सीन्स हैं।
तो leaves a bad effect on mind यानी बहुत बुरा प्रभाव छोड़ती है दिमाग पर and lack of physical exercise lack माने कमी ऑफ़ फ़िज़िकल एक्सरसाइज शारीरिक अभ्यास की या फिर कहिए कि शारीरिक व्यायाम की will create पैदा कर देगी अ हेल्थ प्रॉब्लम यानी स्वास्थ्य की समस्या। फिर है live live art in leisure live माने जियो आर्ट कला को इन लेजर फुर्सत में। If we are affected यदि हम प्रभावित होते हैं बाय आर्ट कला से we have to live art हमको कला को जीना होगा। We should paint हमको चित्रकारी करनी चाहिए rather than look at paintings बजाय चित्रों को देखने के, यानी दूसरों की बनाई हुई तस्वीरों को देखने के हमें खुद तस्वीरें बनानी चाहिए। टू प्ले इंस्ट्रूमेंट्स जो वाद्य यंत्र हैं इंस्ट्रूमेंट्स जैसे तबला है, गिटार है, सितार है, ढोलक है ढोलक आप थोड़ी देर बजाइए, आपके हाथों में देखिए जो बहुत बड़ी एक्सरसाइज हो जाती है ढोलक बजाने से। तो टू प्ले इंस्ट्रूमेंट्स यानी जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, वाद्य यंत्र हैं, उनको बजाना rather than to go to concerts बजाय कंसर्ट वो होते हैं जहाँ पर के ये वाद्य यंत्र बजाकर सुनाए जाते हैं आपको तो कंसर्ट में जाने की बजाय वाद्य यंत्रों को आप खुद बजाइए। टू सिंग गाना, खुद गाओ, डांस, नाचो एंड एक्ट और अभिनय करो। If our mind is engaged if यदि आर माइंड हमारा दिमाग is engaged यानी लगा होता है, बिज़ी होता है, व्यस्त होता है इन सम क्रिएटिव आर्ट किसी रचनात्मक कला में ओनली then केवल तब something may begin to happen कुछ होना शुरू हो जाता है टू अस हमको। तो जब भी हम कुछ क्रिएटिव करते हैं तो जो आ, हमारा दिमाग दिलो दिमाग है वो बदलता है उस पर असर आ, पड़ता है क्योंकि हमारा दिमाग वहाँ बिज़ी हो जाता है। आर माइंड एंड बॉडी हमारा दिमाग और हमारा शरीर will be affected प्रभावित होते हैं या प्रभावित होंगे। When we actively participate जब हम क्रियाशील रूप से भाग लेते हैं इन गेम्स खेलों में it will be called play तो इसको खेल कहा जाएगा इन प्रॉपर वे उचित तरीके से। It is a natural use ये स्वाभाविक प्रयोग है ऑफ़ लेजर फुर्सत का। And it is the best alternative और ये सबसे अच्छा विकल्प है ऑफ़ वर्क काम का। फिर अगला हेडिंग है Work not a single concept काम कोई अकेला कंसेप्ट नहीं है, विचार नहीं है, विचारधारा नहीं है। Work is not a single concept काम एक अकेली विचारधारा नहीं है। वी से हम कहते हैं that We work कि हम काम करते हैं टू अर्न our livelihood अपनी जीविका कमाने के लिए। We need money हमको पैसे की आवश्यकता होती है to fulfil our daily needs to fulfil माने पूरा करने के लिए आर डेली नीड्स हमारी रोज़मर्रा की आवश्यकताओं को। सम ऑफ़ अस हम में से कुछ डू करते हैं फ़िज़िकल वर्क शारीरिक काम लाइक like, जैसे कि टिलिंग the land ज़मीन को जोतना, मैं माइंडिंग नहीं होना चाहिए या मेंडिंग होना चाहिए तो इसको सही कर लीजिएगा। M E N D I N G mending the machine मशीनों को सुधारने का यानी मिस्त्रीगिरी जो करते हैं, यानी मशीनों को सही करते हैं, ठीक करते हैं, मेंड माने सुधारना etcetera and some of us और हम में से कुछ आर एंगेज्ड लगे होते हैं इन मेंटल वर्क शारीरिक काम में लाइक मेंटेनिंग अकाउंट्स लाइक जैसे कि मेंटेनिंग अकाउंट्स माने हिसाब किताब रखना, जैसे मुंशीगिरी करना टीचिंग पढ़ाना मैनेजिंग व्यवस्था करना गवर्निंग शासन करना एटसेट्रा इत्यादि। They are different occupations यानी अलग अलग व्यवसाय हैं but there is one common factor लेकिन एक सामान्य तथ्य है दैट के दे कंज्यूम वो सब कंज्यूम करते हैं आर टाइम हमारे समय को। तो ये सारी चीज़ें हमारा समय खाती हैं। एंड लीव अस और हम हमारे पास छोड़ती हैं लिटिल लेजर लिटिल का मतलब होता है ना के बराबर, ना के बराबर फुर्सत। This is also observed ये भी देखा जाता है दैट के अ मैंस ऑक्यूपेशन एक व्यक्ति का व्यवसाय can be हो सकता है अदर्स रिक्रिएशन दूसरे का मनोरंजन। Because क्योंकि आर माइंड एंड बॉडी हमारा दिमाग और शरीर नीड रेस्ट उनको आराम की आवश्यकता होती है फ्रॉम आर डेली रूटीन हमारे रोज़मर्रा के रूटीन से, हमारी दिनचर्या से। अ डिसइंटीग्रेटेड पर्सनैलिटी डिसइंटीग्रेटेड माने बिखरा हुआ पर्सनैलिटी व्यक्तित्व, जो एक बिखरा हुआ व्यक्तित्व है बिकम्स बन जाता है एंटी सोशल यानी समाज के खिलाफ इन नेचर यानी अपने स्वभाव में। तो जो बिखरी हुई पर्सनैलिटीज़ हैं, जो जिनका दिमाग ठिकाने पर नहीं होता, वो असामाजिक तत्व बन जाते हैं, यानी समाज के लिए बुरा करने वाले, जैसे क्रिमिनल्स हैं, अपराधी हैं तो वो कौन है? एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं। तो और उनका एंटी सोशल एलिमेंट बनने के पीछे कारण क्या है? क्योंकि वो डिसइंटीग्रेटेड पर्सनैलिटी हैं। हर अपराधी के पीछे कोई ना कोई कारण होता है, ऐसे ही आ, कोई अपराधी नहीं बनता, ना तो किसी बच्चे के माँ बाप ये चाहते हैं कि वो अपराधी बने और शायद कोई बंदा भी यही नहीं चाहता कि वो अपराधी बने, लेकिन कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो रेस्पॉन्सिबल होते हैं उनके अपराधी बनने के पीछे।
अगर हाँ ये इसमें जो लेखक का कहने का मतलब है यहाँ पर कि अगर उनकी पर्सनैलिटी इंटीग्रेटेड हो, यानी वो किसी कला में लगे हों, किसी काम में लगे हों, उनका दिमाग बिजी हो किसी काम में, तो वो अपराधी नहीं बनेंगे, एंटी सोशल नहीं बनेंगे। This is scientifically proved, ये वैज्ञानिक रूप से साबित हो गया है that a person, कि एक व्यक्ति who is not busy, जो कि व्यस्त नहीं होता, इन क्रिएटिव वर्क, रचनात्मक काम में, इनेविटेबली यानी अवश्यंभावी रूप से, आवश्यक रूप से, डेवलप्स, विकसित कर लेता है क्राइम यानी अपराध को, गैंगस्टरडम, गैंगस्टर वो भी अपराधी होते हैं, तो गैंगस्टरडम विकसित कर लेता है, एंड फासिज्म, और वो आ, मतलब तानाशाह तरीके का बन जाता है, फासिज्म उसके अंदर डेवलप हो जाती है, जैसे कि हिटलर का एक एग्जाम्पल है। Because, क्योंकि मसल्स हैव अ लाइफ, जो मसल्स हैं यानी हमारी जो मांसपेशियां हैं उनका एक जीवन होता है ऑफ their own, खुद का, अनलेस यदि न they are trained, उनको प्रशिक्षित ना किया जाए टू पर्पसफुल एक्शंस, पर्पसफुल होता है उद्देश्यपूर्ण, एक्शंस कार्य, यदि उद्देश्यपूर्ण कार्यों के लिए उनको प्रशिक्षित ना किया जाए तो मसल्स अपने हिसाब से अपना काम ढूंढ लेती हैं। When we keep, जब हम रखते हैं आर सेल्व्स, अपने आप को बिजी व्यस्त, इन सम वर्क किसी काम में, और प्ले या खेल में, इन आर लेजर अपनी फुर्सत में, the problem is solved, तो समस्या का हल निकल आता है। Work एंड प्ले, खेल, काम और खेल आर एक्टिविटीज, वो क्रियाकलाप हैं, and we have to engage, और हमको व्यस्त रखना होता है आर लेजर अपनी फुर्सत को, थ्रू सम वर्क एंड और प्ले, किसी काम के द्वारा और किसी खेल के द्वारा, क्योंकि खाली दिमाग ही तो शैतान का घर होता है। जितने भी अपराध, जितने भी बुरे विचार आपके दिमाग में आते हैं वो खाली समय में आते हैं, फुर्सत में आते हैं। अगर आप कुछ काम करते रहें, बिजी रखें अपने आप को, तो बुरे विचार आपके दिमाग में नहीं आएंगे। तो एक तो इस तरीके से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और इसका आप ये आंसर दे सकते हैं। एक दूसरे तरीके से और ये क्वेश्चन आ सकता है, हालांकि मैटर तो लगभग वही रहेगा जो भी आप आंसर देंगे। देखिए दूसरे तरीके से ये सवाल ऐसे आ सकता है, according to writer what is work and what is play, यानी लेखक के अनुसार आ, काम क्या है और खेल क्या है। How can it be complementary, how कैसे, can it be ये हो सकते हैं कॉम्प्लीमेंट्री माने पूरक, टू ईच अदर। वैसे इट की बजाय यहाँ दे होना चाहिए कि ये how can they be complementary to each other, वो एक दूसरे के पूरक कैसे हो सकते हैं, टू मेंटेन बनाए रखने के लिए अ बैलेंस्ड लाइफ, बैलेंस्ड यानी संतुलित लाइफ जीवन, एक संतुलित जीवन बनाए रखने के लिए काम और खेल एक दूसरे के पूरक कैसे हो सकते हैं। तो देखिए मैटर तो लगभग इस आंसर में भी वही होगा, ज़्यादा कुछ चेंज नहीं होगा, फिर भी देख लेते हैं इस आंसर को।
Herbert Read defines, Herbert Read परिभाषित करता है वर्क काम को as the use of body, as the use यानी प्रयोग के तौर पर, ऑफ बॉडी शरीर का, और मेंटल पावर या फिर मानसिक शक्ति का, टू do करने के लिए, और मेक या बनाने के लिए, समथिंग कोई चीज, पर्पसफुल उद्देश्यपूर्ण, और टू अर्न लाइवलीहुड या फिर जीविका कमाने के लिए। It is possible ये संभव है, टू प्ले और रिक्रिएशन यानी खेल या फिर मनोरंजन, as it is a pleasant time pass, जैसा कि ये प्लीजेंट माने मनोरंजन टाइम पास होता है, विदाउट एनी टेंशन बिना किसी टेंशन के, मानसिक कष्ट के और वरीज या चिंताओं के। अरे मैंने कुछ गड़बड़ बोल दिया मुझे लग रहा है, हाँ it is, मैंने यहाँ कुछ गड़बड़ बोला था क्या, it is opposite to play, ये अपोजिट होता है मैं यानी उल्टा होता है, यहाँ कुछ मैंने अपोजिट को कुछ और बोल दिया था। It is opposite ये बिल्कुल उल्टा होता है टू प्ले और रिक्रिएशन यानी खेल के या मनोरंजन के जो काम है वो अपोजिट है, as it is a pleasant time pass without any tension और वरीज। फिर, अ, इसमें आपको हेडिंग डालना है काइंड्स ऑफ वर्क यानी काम के प्रकार। There are mainly two types of work यानी मुख्यतः दो प्रकार के काम हैं, mental work and physical work, मानसिक कार्य और, अ, शारीरिक कार्य। पीपल वर्क लोग काम करते हैं in order to make livelihood यानी जीविका कमाने के लिए, और meet the needs of an individual, और मीट द नीड्स यानी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, ऑफ एन इंडिविजुअल एक व्यक्ति की। We need money हमको पैसे की आवश्यकता होती है, टू फुलफिल पूरा करने के लिए, आर डेली नीड्स अपनी रोजमर्रा की आवश्यकताओं को। सम ऑफ अस हम में से कुछ लोग, डू करते हैं फिजिकल वर्क शारीरिक कार्य, लाइक जैसे कि टिलिंग the land जमीन जोतना, रिपेयरिंग द मशीन्स मशीनों की मरम्मत करना, डिगिंग the कोल कोयला खोदना, एटसेट्रा इत्यादि। अदर्स do mental work दूसरे लोग मानसिक कार्य करते हैं, एज जैसे कि टीचिंग पढ़ाना, प्रीचिंग उपदेश देना, मेंटेनिंग अकाउंट्स यानी मुंशीगिरी करना, लेखा जो बही खाते हैं उनको संभालना, मैनेजिंग व्यवस्था करना, एंड गवर्निंग और, अ, मतलब कि शासन करना, एटसेट्रा इत्यादि। There are diverse occupations यानी डाइवर्स मीन्स विविध प्रकार के, वेरियस विविध प्रकार के व्यवसाय होते हैं, but there is one thing common लेकिन एक चीज सामान्य होती है, दैट के they consume their time, they consume वो, अ, खा जाते हैं, their time उनके समय को, एंड लीव लिटिल लेजर और ना के बराबर फुर्सत छोड़ते हैं। फिर प्ले है, प्ले मीन्स खेल का मतलब होता है टू do something कोई काम करना टू पास आवर टाइम अपना समय बिताने के लिए हैप्पीली खुशी से विदाउट एनी प्रेशर बिना किसी प्रेशर के, बिना किसी दबाव के। फिर है importance of work and play यानी काम और खेल का महत्व। ये पिछले वाले आंसर में भी था तो मैं आपको बता रही हूँ, लगभग सेम ही मैटर होगा। Our life is divided हमारा जीवन बटा होता है इनटू टू फेजेस दो पहलुओं में which we call work and play जिनको कि हम काम और खेल कहते हैं। एक्चुअली वास्तव में these two words are ये दो शब्द हैं कॉम्प्लीमेंट्री पूरक टू ईच अदर एक दूसरे के। To live our life comfortably यानी टू लिव जीने के लिए आर लाइफ हमारा जीवन कंफर्टेबली आराम से we have to earn living यहाँ पे फुल स्टॉप नहीं लगेगा, ये गलती से लगा हुआ है मिसप्रिंट है और ये डब्ल्यू स्मॉल होगा। यानी अपना जीवन आराम से जीने के लिए we have to earn our living हमें अपनी जीविका कमानी होती है बट we should know लेकिन हमें जानना चाहिए the importance of relaxation also आराम का महत्व भी। Play as a passive entertainment play खेल एज अ पैसिव एंटरटेनमेंट मतलब कि एक निष्क्रिय मनोरंजन के रूप में। इन फ्री टाइम खाली समय में पीपल पास their time लोग अपना समय बिताते हैं in some kind of amusement कुछ प्रकार के मनोरंजन में but they do not play लेकिन वो खेलते नहीं हैं। They do not indulge वो व्यस्त नहीं होते डायरेक्टली सीधे तौर पर इन एम्यूजमेंट मनोरंजन में which is जो कि है अ पैसिव एंटरटेनमेंट एक निष्क्रिय मनोरंजन। Instead of taking part directly instead of means बजाय टेकिंग पार्ट भाग लेने के डायरेक्टली सीधे तौर पर। सीधे तौर पर भाग लेने की बजाय दे वॉच वो देखते हैं मैचेस मैच को। They do not act वो अभिनय नहीं करते रेदर बजाय इसके दे गो टू थिएटर वो थिएटर जाते हैं टू वॉच मूवीज़ यानी फ़िल्में देखने के लिए। इंस्टेड ऑफ़ वॉकिंग चलने की बजाय, टहलने की बजाय दे चूज़ राइडिंग वो सवारी करना पसंद करते हैं। ऑल इन ऑल कुल मिलाकर दे अवॉइड वो बचते हैं फ़िज़िकल लेबर शारीरिक श्रम से। फिर है heading play as an active entertainment खेल एक सक्रिय मनोरंजन के रूप में। We should use हमें प्रयोग करना चाहिए आर स्पेयर टाइम अपना खाली समय।
एन एक्टिव एंटरटेनमेंट, एक क्रियाशील मनोरंजन, इन्वॉल्व्स, उसमें शामिल होता है पार्टिसिपेशन, भाग लेना, एंड प्रैक्टिस, और अभ्यास करना। This way, इस तरीके से, we make proper use, हम उचित प्रयोग करते हैं ऑफ our time, हमारे समय का। We have to paint, हमें चित्रित करना होगा, यानी पेंटिंग करनी होगी। Instead of appreciating others, instead of means की बजाय, एप्रिशिएटिंग माने तारीफ करना, अदर्स दूसरों की, तो दूसरों की तस्वीरों की तारीफ करने की बजाय हमको खुद तस्वीरें बनानी होंगी। If we want, अगर हम चाहते हैं, that art should have, कि कला का हो, सम पॉजिटिव इफेक्ट, कुछ सकारात्मक प्रभाव, अपॉन our selves, हमारे ऊपर, then we have to do things, यहाँ then का आएगा टी एच ई एन, तो we have to do things, हमको चीज़ें करनी होंगी डायरेक्टली, सीधे तौर पर, सो that, ताकि वी आर एबल, हम समर्थ हों, टू एंजॉय the feeling, यानी भावना का आनंद लेने में, नेचुरली, स्वाभाविक रूप से। This will surely be, ये निश्चय ही होगा, बेनिफिशियल, लाभदायक, for our physical and mental growth, हमारी शारीरिक और मानसिक प्रगति के लिए। We have to immerse ourselves totally, हमको इमर्स, यहाँ पर जो स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, देखिए इमर्स माने डुबाना होता है, लेकिन स्पेलिंग ये नहीं होती, I double M E R S E होती है, तो आप लोग सही कर लीजिएगा अपने ही में। We have to immerse ourselves, हमें अपने आप को डुबाना होता है, टोटली, पूरी तरीके से, इनटू the art, कला में, टू गेन, प्राप्त करने के लिए, पॉजिटिव रिजल्ट्स, सकारात्मक परिणाम। फिर है next heading, sometimes work and play go together, कभी कभी खेल और काम दोनों साथ साथ चलते हैं। समटाइम्स अ मैन्स ऑक्यूपेशन, कभी कभी एक व्यक्ति का व्यवसाय, can be, हो सकता है, अदर्स रिक्रिएशन, दूसरे का मनोरंजन। Because, क्योंकि we get bored, हम ऊब जाते हैं, बाय डूइंग, करके, the same things, उन्हीं चीज़ों को, डेली, रोजाना। आर माइंड, हमारे दिमाग को, नीड्स रेस्ट, आराम की आवश्यकता होती है, फ्रॉम our daily routine, हमारे जो रोजमर्रा की दिनचर्या है उससे। This change, ये परिवर्तन, ऑफ ऑक्यूपेशन, व्यवसाय का, बिकम्स, बन जाता है, अ चेंज ऑफ माइंड, दिमाग का परिवर्तन, which helps, जो मदद करता है, इन पासिंग फ्री टाइम, खाली समय बिताने में, विदाउट एनी प्रेशर, बिना किसी दबाव के, and they feel happy and released, and they feel, और वो महसूस करते हैं, हैप्पी, खुश, एंड रिलीज्ड, और वैसे रिलीज की, रिलीज्ड माने आज़ाद होता है, ये भी शब्द सही है, लेकिन इसकी बजाय आप रिलैक्स्ड भी लिख सकते हैं।
और अब है आखिरी heading conclusion. A degenerated personality, degenerated मतलब जो जिसका विनाश हो गया या बिखर गई, ऐसा व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी, ऐसी पर्सनैलिटी या ऐसा व्यक्तित्व जो बिखरा हुआ है, बिकम्स बन जाता है एंटी सोशल, असामाजिक, इन नेचर, अपने स्वभाव से। If there is too much time, अगर बहुत ज़्यादा समय है, टू स्पेयर, खाली, विदाउट एनी क्रिएटिविटी, बिना किसी रचनात्मकता के, it develops, ये विकसित कर देता है क्रिमिनल्स, अपराधियों को। It is proved, ये साबित हो गया है साइंटिफिकली, वैज्ञानिक रूप से, that a person, कि एक मनुष्य, who is not involved, जो कि व्यस्त नहीं रहता, इन क्रिएटिव वर्क, रचनात्मक काम में, इनेविटेबली, आवश्यक रूप से या अवश्यंभावी रूप से, डेवलप्स, विकसित कर लेता है गैंगस्टरडम, यानी गैंगस्टरडम आप जानते ही हैं, गैंगस्टर जो बाहुबली टाइप के लोग होते हैं, गैंग होते हैं जिनके, अपराधी ही होते हैं, तो वो अपराध विकसित कर लेते हैं, एंड फासिज्म, और तानाशाही विकसित कर लेते हैं, because, क्योंकि muscles have a life of their own, जो मांसपेशियाँ हैं उनका खुद का एक जीवन होता है, unless they are trained to purposeful actions, यदि उनको ट्रेन नहीं किया जाता, प्रशिक्षित नहीं किया जाता उद्देश्यपूर्ण कार्यों के लिए। बिसाइड्स वर्क, काम के अलावा, when we keep, जब हम रखते हैं आर सेल्व्स, अपने आप को बिजी, व्यस्त, इन पार्टिसिपेटिंग, भाग लेने में, एक्टिवली, क्रियाशील रूप से, इन प्ले, खेल में, ड्यूरिंग आवर फ्री टाइम, अपने खाली समय में, the problem is solved, तो समस्या हल हो जाती है, एंड it helps, और ये मदद करता है, to maintain a balanced healthy life, maintain माने बनाए रखने में, अ बैलेंस्ड एक संतुलित, हेल्दी लाइफ यानी स्वस्थ जीवन को। तो लॉन्ग आंसर में यही दो क्वेश्चंस जनरली पूछे जाते हैं, इसके अलावा इस पर क्वेश्चंस नहीं बनते। तो आज के वीडियो में हम हर्बर्ट रीड को कवर कर लिया है और आने वाले वीडियोस में आपके जो बाकी चैप्टर्स हैं उनको मैं कवर करने की कोशिश करूँगी। अब विदा लेते हैं, धन्यवाद।